हेलो अवरिवन कैसे हो सभी दायटक्स चाहें प्यापका स्वागत है आज हम बात करने वाले है ब्रोकली के बैनेफिट तेके ब्रोकली खाने के क्या-क्या फाइदे है पसे तो सभी कह रहते हैं हरी सबजे सब खाओ पतिदार सबजे सब खाओ बट क्यों खाए रीजन तो पत तो आपको प्रोटीन भी अच्छा मिल रहा है सो ग्राम में सिर्फ खाने में ही और आपको विटामिन सी भी अच्छा मिल रहा है अगर आपने सो ग्राम आपने ब्रोकली खा लिया तो पूरे दिन आपको विटामिन सी सप्लिमेंट लेने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि व इसलिए खाहता है इसका गलाइस्मिक इंडेक्स लोड रहता है या जो गलाइस्मिक इंडेक्स लोड है वो कम है एंटी उक्षिटेंट काफी अच्छा है इसमें वह आपको हार्ट विमारी को कम करता है कैसे क्योंकि कोलेस्ट्रोल और ट्राइगलिस्ट्राइड को कम करता है इसी के साथ digestion को अच्छा रखता है क्योंकि fiber अच्छी amount में है तो जब fiber अच्छी amount में होगा तो आपको constipation नहीं होगा constipation नहीं होगा, piles, fistula, fissure ये दिक्कते कमाएगी पेड साफ अच्छा रहेगा तो बाकी और दिक्कते आपको नहीं होगी इसी के साथ में एक सबसे में काम ब्रोकली का क्या है जो diabetes के patient है, उनको ब्रोकली जरूर खाने चाहिए क्योंकि ये sugar level को control रखता है अगर हम बात करते हैं, ब्रोकली की recipe क्या क्या खा सकते हो ब्रोकली खानी है, तो कैसे कैसे खा सकते हो सूप बनाी ब्रोकली खाने के हैं ऐता बना सकते हो आटला बैसे साथ में ब्रोकली का चिल्ला included ब्रोकली स्टफ चपाती ब्रोकली सब्जी बनवा सकते हो भुष सारी वेरायटी है जो कर सकते हो तो आज से आप ब्रोकली खाना स्टार्ट करिये और बहुत सारे बेनफिट है अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो लायक शीयर कमेंट जरूर करें तरुट।